काफी चेलनों पर आपने साधी को लेकर भी परपोजल देने की कोशिस कर रही है लोगarah भी आपको चाह रहे होंगे नहीं करता है क्या यही है कि मैं। मीला बहुत प्तुम की कि जिन्दगी.. रही कोई फाएदा नहीं। कि लोगों की इस गलत फहिमी को भी दूर कर दू क्या आप जो नार्वन महिला होती उस हिसाब से हैं कुछ अपने सिस्टम को चेंजी किया आपने बता जाता जी हाँ बिल्कुल जो कि पहले तो मैं महिले किनर थी ही थोड़ी सी दिक्कत थी वो भी मेरे सरजरी की माध्यम से ठ दोस्तों नमस्कार आप देख रहे हैं हिंदुस्तान की बात मैं हूँ आपके साथ रमन उत्तर प्रदेश के जनपत जौनपूर में मौजूद है हमारे साथ बातचीत करने के लिए किनर समाज की कैसी हमारे साथ कहिन कह लिया जाए तो एक कलाकार है रंजना यादोजी जो क प्रदेश के जरिये जूड़ी हुई हैं सबसे पहले रंजना जी आपको बहुत-बहुत बदाई हिंदुस्तान की बात किसा चुड़ने की तो हिंदुस्तान चैनल में मैं सभी का पैरशो के नमस्ते करती हूं कैसे आपने हमको फोन कर दिया था पहली बात मेरे साधी करने क बीचार था और मैंने एक न्यूज में देखा आप हैंसम भी दिख रहे थे तो मैं सोची लाओ फोन कर दूं सायद मेरी सधीय हो जाए आपसे ही क्या साधी करने लाइक हूं और मेरे विचार भी था कि कोई मीडिया वाले से साधी कर लूँ तो किससे विचार है हमसे और मत मानेगा एक कहिन कही मजा किया भी टाइब की रंजना जी और अच्छी कहिन कहीं कलाकार भी है सबसे पर रंजना जी मीडिया पे आने का क्या मकसद रहा आपका ओ मेडिया पे आने का तो मेरा कोई मकसद नहीं था जो कि ऐसे ही मतलब होने के लिए चलिए रंजना जी से आ आप किन्र है देखिए पहले तो मैं पहले अपना पता बता दूंगे दर्शकों को मेरा ग्राम दर्यागन जिला जोनपूर की रहने वाली में रंजना यादो जब मैं छोटी सी थी तो मैं पढ़ाई करती थी और जब मैं आठवी कच्छा में पहुंची तब मुझे पता चला कि मैं किन्र हूं तो कैसे पता चला आपके ममी पापा कहीं दिखाएं कि आपको फिर कैसे मालूं जिसे होता है ना कि थोड़ा सा बोली चिंज होने लगती है और कुछ आजीब वरता हो जैसे होने लगता है तो उसी के माध्यन से कुछ-कुछ और भी अलग वरता हमने अपन नहीं घर को नहीं छोड़े हैं केवल घर से दूर दूर रहते हैं और ऐसे ही मेहनत करके यूटूब पर वीडियो बनाते हैं और सोचल मीडिया पर अच्छाखा समीरा अपने पापा का क्या रियक्शन आपके प्रति है बोल चाल को लेकर माले जीए ममी का तो ठीक है और भा जिस पेट से अच्छे लड़के लड़किया आते हैं उसे स्किनर समाज भी आता है तो जब पता चल गया तो आप घर को छोड़ दी जैसे ना का है कि किनर समाज के लोग आते थे तो थोड़ सा घरवा पर मुझे बुरा लगता था तो मैं सोचे कि अगर हम खुद नहीं घर पे रहेंगे तो मेरे घर पे कौन आएगा इसलिए हम ही दूरी बना लिया जैसे कि तब इन्होंने दूरी बना लिया लगातार सोश रहा है तो मैं हाथ जोड़के नमस्त करती हूं क्योंकि मेरी उनसे संपर्क भी है अच्छी खासी और उनका एक वीडियो एक गाना यह था फिस्बुक पे बाव ने कामेंट मांगत है आपन जीवन साथी परमानेंट मांगत है यह गाना मेरे काफा काफी अच्छा वायरल च क्या मतलब है देखिए मैं पढ़ाई कर रही थी वह हाई स्कूल में पहुंचने से जिसे नौ में पढ़ी दसमी में मेरे पास पैसे इसे नहीं था कि मैं नाम लिखा लो तो मैं जो है कि थोड़ा सा इधर अपने गाउं से छोड़के दूसरे गाउं में थोड़ा से के बगल में जिस्ट एक मास्टर है मैंने उनसे किताब मांगा मैं बोले कि तू का पास होगा रहने पढ़ने के लिए ठीक ऐसे मुझे थोड़ा सा ड़पाट के बोले और उनकी बातों का मुझे बूरा लगा तो जो है कि फिर भी हमने किताब उताब लेके कहीं ने कहीं से बेवस्था करके पढ़े तो 55% से पास हुए तो उसी से मैंने अपने यूट्यूप चैनल का नम रंजना यादो पांसो पच्पन का बहुत आच्छी बात है रंजना से बातचीत करके लग नहीं रहा है किन्र समाज से हैं अच्छा समान दे रही हैं बहुत किन्र समाज साब आप लोग मिलते होंगे तमाम बाते बोलती है एधर उदर की बाते क्या भी बोलती है ऐसा कहीं दो रहा है कभी काल बुल देती हैं नहीं बिल्कुल नहीं बोलती हैं, तो मेडिया वालों के लिए सम्मान हैकना है अपके दिल में? काफी चेलों पर आपने साधी को लेकर भी परपोजल देने की कोशिस कर रहे हैं लोगों को और लोग भी आपको चाह रहे होँगे हो सकता है क्या कारण है किन्हर समाज तो साधी हुधी नहीं करता सुनान। कारण यही है कि मैं सोच रही हूँ लोग बोलते हैं तुम लोग के जिन्दगी का क्या मतलब कोई फायदा नहीं तो मैं सोच रही हूँ कि लोगों की इस गलत फैमी को भी दूर कर दू मैं अपनी जिन्दगी का फायदा भी लोगों को दिखा दू तो मैं सोच रही हूँ कि ज क्या आप जो नार्बन महिला होती है उस हिसाब से हैं कुछ अपने सिस्टम को चैंजी कि आया आपने बता जाता है जी हाँ बिलकूल जो कि पहले तो मैं महिले किनर थी ही थोड़ी सी दिक्कत थी वह भी मेरे सरजरी की माध्यम से ठीक हो गया जी हां यह बहुत बड़ी खुल तो यह कौन सी खुआाइस है आपकी कियो अज इसे आलोक माउरिया चोड़के चली गई तो यह होगा नहीं गया वालोक माय बहुत अच्छे है से में कुछ नहीं कहूंगो नहीं पर से फंस जाएंगे बोलेंगे तेंको चकका के साथ में रिलेसंशन किया था जोती मार्य हो को बोलने का मौका मिल जाएगा अरे क्या वात देखिए भी जान रहे हैं रंजना यादो 555 बात्चीस करके भी लग रहा है कि पढ़ी और गुडवान भी हैं सिच्छा दिछा भी आपकी सुरूर सी ठीक है जी हाँ हाँ हाई स्कूल तक पढ़ें बोलें 55% सपास हैं तभी 555 हैं मेरा रोल नमबर भी था 31,099,096 मेरा स्कूल का नाम था स्रे नेपाल इंटर कालिज नेपालनगर, मैई, बर्पूर जाएँ और जाहां मेरा सेंटर गया था स्रे नारायाण सीना इंटर कालेज सराय हारखो तो मम्मी धिरे-धिरे चोरी-चोरी मुलाकात भी करना चाहती तो इसलिए गाओं में नहीं जाते हैं मैं यहां बाइक हैं कोई आपको ऐसा कहेगा तो उसको आप प्रताडित कर सकती हैं जी हाँ बिल्कुल हाँ हमारे मुह पे नहीं कहते हैं वरना मैं तुरंत चपल निकाल के मुह पे रख दो क्योंकि इनका भी समाज बहुत सक्री है जिस कुछ गाने भी आपके कुछ वायरल मैं चाहूंगा जो फेमस होंगे थोड़ा सा दर्सकों तो पहुंचाए क्योंकि किनर समाज डांस और गानों में भी इंट्रेस्ट रखता है मैं चाहूंगा मेरे गाना था जो आभी वायरल हुआ है टूटल बाते दिले सखी मिले नारा सहीले दरद सखी सुबहो साम तूटल बाते दिले सखी मिले नारा दिलावा में जख है मैं बनाई के गई ले मीडिया वालों से सदियर चाही के ले मीडिया वालों खको काफी प्रेम थैंगे अलगार नंबर आपका मेरे नमबर नहीं दर्साहिएगा मेरे चैनल का नाम तो एकर कमेंट करेंगे यह चांनन और चाहेँ कुछ अगर हो सपैंद माया दरसकों तक तो पँचाएए जो अच्छी क्वाइन हूए नहीं की कोई मैंने फिलिम में देखा था पावन सिंग को एक हिरोईन के साथ में खुब चिपक चिपक के दांस कर रहा था उसके बाद में उसका सीना ऐसे हलका सा किया था तो लोग उसको टैलेंट बोल रहे थे एक मतलाब क्या बोलते हैं एक बड़े आर्टिस्ट ने किया तो लोग उसे यह किन्नर समाज कि एक छोटी शीया अर्टिस्ट हैं अगर मैं करती हूं तो लोग मुझे वह बोलते हैं क्या बोलते सको चका नहीं जी बहाया बोलते हैं जैसेसे असलील बोलते हैं मैं करूँगी असलील और पावन सिंग्ग छेसारी अच्छरा संग यह लोग करें तो टै पास ऐसी कला ये नहीं कला तो है कहां से सीखा आपने इसको इकला मैंने पाउन सिंग को देखा था और साइद उनके वीडियो में था कि जो करके दिखाएगा उसको कुछ ही लाम मिलेगा कोई एक वीडियो बना कैसे वारल किया था तो आप पता नहीं क्यों कोई वारल कर रहा है मैं तो कर रही हूं मुझे मिलना चाहिए इनाम कोई करके दिखाएगा तो मैं इसको इनाम दूंगी आप भी दोगी जी हां देख सकते हैं इन्हों मैं साधी करेंगे इसकी सबसे बड़ी खुलासा बताईए जी हां बिलकुल मैं साधी करूंगे मैं बोल रही ना कि जिसे लड़का 30-32 साल का लड़का होना चाहिए और उसके एकाग दूरी बच्चे होने चाहिए और बीबी नहीं मतलब किसी के साथ में ऐसा हो नहीं अगर मा देखा आर्टिस्ट हैं हम खुद कमा के चला सकते हैं हम खोजे कि आप खोजिएगा और कोई भी मिले बताएगा कि हमारे चैनल में आके कमेंट करेंगे हम उनको जवाब देंगे उनसे मिलेंगे जूलेंगे देखेंगे थोड़ा सा परकेंगे उसके बाद में भाई साब हाँ भाई साब से भी कर लेंगे अगर करेंगे तो देख सकते हैं रंजना जी बहुत यच्छी है बाचीत करके भी इनसे अच्छा लग रहा है क्योंकि तमाम प्रकार के किन्नर हम लोग भी ट्रेंस से हर जगा यातरा जब करते हैं आते हैं तो आयुवाद भी कर करते हैं लोगों को छेड़ते हैं लेकिन रंजना जी भी अब धिरे धिरे जन पर जोनपूर के अलावा अन्य जिलो में भी जाना आना होगा अब इसमें बराबर रहे हैं किसके आ रहे हैं आयोध्या में मैं रहती हूं चंदर रिकार्डिंग स्टूडियो में और जो की मेर जगह मदद करेंगे जहां आपको जरुवत पड़े एक बर कॉल करके बोलिएगा देख लीजिए आप पूरी मदद करने के लिए तयार हैं मेडिया सांथ कि निवेदन है कि रंजना जी अच्छी कला अर्टिस्ट हैं और किनर समाज के अच्छी कहें किनर हैं और इनके साथ अगर आप भी अच्छे विवार करेंगे तो यह सांथ अच्छे से रहेंगी ऐसे यहोडर आगे बाद चीत कभी मिलेंगी तो करूंगा एक बात मैं। प्रोग्राम करेंगे ठीक, क्युण्कि मैं मेहनद करके कमाती हूँ, मैं जो की ट्रेन में चलोल के नहीं करती हूँ आज साथ शात मेरी पास वहाँ से दिली से चलके एक आठिस्ट आई हैं जो की खेसारी लाल जी के साथ फिल्मों में काम भी की है और कलुभेया के साथ भी वो काम की हैं और मेरे लिए धेर सारे कापड़े लेके आई हैं और उस सब का वीडियो आपको देखने को मिलेगा आनीता मिस्रा ब्लोग मिस्रा मीजिक वाल दो चैनल उनके हैं आप लोग जरूर देखिएगा बातचीत करके बड़ा अच्छा लागा र नहीं मेरे भी दोग मेरे हैं आत। झालाओ owि भा एठको ल parfait हर बादा schema करता हैं जरुतलात। झाला आत।